अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टडी एट ईज़ में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको इस video की कोई भी चीज़ पसंद आए तो प्लीज़ इस video को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फेलोज़ के साथ इसको शेयर करें। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली video का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दोस्तों, आज हम सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन के कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस को डिस्कस करने जा रहे हैं। ये डिफरेंसेस मैंने एक बुक से कॉपी किए हैं, उम्मीद है आपको पसंद आएंगे और आपकी पेपर प्रिपरेशन और टेस्ट में भी हेल्प आउट करेंगे। पहला डिफरेंस हम पढ़ने जा रहे हैं prokaryotic एंड eukaryotic cell के बारे में। आप देख सकते हैं कि prokaryotic एंड eukaryotic cell के पीछे फीचर्स लिखे हुए हैं और आगे इनको डिफरेंसेस में कन्वर्ट किया गया है। आपको सबसे पहले ये बात नोट करनी है कि आप पेपर में प्लीज़ इन फीचर्स को इसी तरह मार्कर के साथ नोट करें और आगे इनको अपने पेन के साथ अटेंड करें ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें। पहला डिफरेंस लिखा हुआ है कि well defined nucleus. Prokaryotic cell में जो है वो वेल डिफाइंड न्यूक्लियस एब्सेंट है, जबकि eukaryotic cell में ये प्रेजेंट है। डीएनए के बारे में कहें तो डीएनए prokaryotic cell में साइटोप्लाज्म में सबमर्ज्ड हुआ हुआ, सबमर्ज्ड का क्या मतलब होता है? मिक्स हुआ हुआ, मिक्स टाइप जो होता है ना उसको कहते हैं हम क्या कहते हैं? सबमर्ज्ड कहते हैं। तो इसका मतलब यह है कि prokaryotic cell का जो डीएनए है वो साइटोप्लाज्म में सबमर्ज्ड है, जबकि eukaryotic cell का जो डीएनए है वो न्यूक्लियस में मौजूद होता है। डीएनए के टाइप पढ़ें तो ये सर्कुलर है, इसकी शेप क्या है बेसिकली prokaryotic cell में सर्कुलर डीएनए है न्यूक्लियोइड की तरह, जबकि इसकी जो है लीनियर डीएनए न्यूक्लियस। लीनियर का मतलब बेसिकली क्या होता है? स्ट्रेट होता है। अगर हम लीनियर का मतलब लिखेंगे तो लीनियर का मतलब आपके पास क्या होता है बेसिकली स्ट्रेट शेप, यानी एक रॉड फॉर्म में स्ट्रेट शेप आपको मिलेगी। फिर हमने पढ़ा है कि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज। देखें हम हमेशा से जो हमने मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज पढ़ी हैं जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, प्लास्टिड्स, ये हमेशा से eukaryotic cell में मौजूद हैं, जबकि prokaryotic cell में मेम्ब्रेन बाउंडेड का मतलब है कि जिनकी मेम्ब्रेन हो, तो मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज जो है वो prokaryotic cell में मौजूद नहीं है। फिर लिखा है कि राइबोसोम, हम ये बात जो है वो पिछली वीडियोस में भी डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें जो राइबोसोम्स हैं वो सेवेंटी एस राइबोसोम्स हैं और eukaryotic cell में जो होते हैं वो एटी एस राइबोसोम्स होते हैं। इसकी लार्जर सब यूनिट, बेसिकली इसकी बड़ी सब यूनिट जो होती है वो फिफ्टी एस होती है और थर्टी एस। आपको यहाँ पे ये याद रखना है कि ये मैथमेटिक अलजेब्रा की तरह नहीं है कि जिसमें हम फिफ्टी प्लस थर्टी ऐड करें तो वो एटी बन जाता है, ऐसा नहीं है। इसमें डिफरेंट जो होती है वो अलजेब्रा के अकॉर्डिंग एडिशन नहीं हो रही। फिफ्टी और सिक्स थर्टी को उन्होंने मिला के सेवेंटी एस राइबोसोम्स कहा है और यहाँ पे फोर्टी प्लस सिक्सटी होता है। यहाँ पे बेसिकली ये सिक्सटी एस लिखा है इसका लार्जर सब यूनिट और फोर्टी एस जो मिलके एटी एस राइबोसोम। ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग नहीं होता, ये बात आपको याद रखनी है। साइटोस्केलेटन जो है बेसिकली वो prokaryotic cell में नहीं होता और eukaryotic cell में मौजूद है। सेल वॉल के बारे में हमने अब सेल वॉल में अच्छे से डिस्कस किया कि prokaryotic cell जो है वो पेप्टिडोग्लाइकन, म्यूरिन या सेकुलस से मिलकर बनती है, जबकि eukaryotic cell की जो आ, हम सेल वॉल के बारे में कहते हैं ये सेलुलोज और काइटिन से बनी हुई है। काइटिन जो है वो काइटिन में फंजाई आता है, फंजाई की जो सेल वॉल होती है बेसिकली वो किससे मिलकर बनी होती है? काइटिन से। ये आपको याद रखना है। फिर सेल मेम्ब्रेन के बारे में बताया जा रहा है कि स्टीरोल्स, स्टीरोल्स जो होते हैं वो बेसिकली कोलेस्ट्रॉल के जो होते हैं प्रीकर्सर्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल को बनाने में ये स्टार्ट करने वाले होते हैं। स्टीरोल्स जो है यहाँ पे एबसेंट हैं, जबकि यहाँ पे स्टीरोल जो है वो प्रेजेंट हैं। मीजोसोम जो है यहाँ पे प्रेजेंट हैं, जबकि वहाँ पे एबसेंट है। सेल कैसे डिवाइड होता है? prokaryotic cell कैसे डिवाइड होता है? बाय the binary fission, जबकि eukaryotic cell जो होता है वो माइटोसिस और मियोसिस से डिवाइड होता है। हिस्टोन्स, हिस्टोन्स जो होते हैं वो डीएनए के प्रोटीन है। हिस्टोन्स किसे कहते हैं? डीएनए के प्रोटीन को कहते हैं। ये एबसेंट है prokaryotic cell में। जाहिर सी बात है जब वहाँ पे वेल डिफाइंड न्यूक्लियस ही नहीं है तो उसके प्रोटीन भी, डीएनए के प्रोटीन भी जो होंगे वो एबसेंट होंगे, यहाँ पे प्रेजेंट हैं। फ्लैजिला जो है, कंपोजिशन ऑफ फ्लैजिला किससे बना हुआ है? फ्लैजिलिन। फ्लैजिलिन और ट्यूबुलिन जो है वो बेसिकली दोनों क्या हैं, एक प्रोटीन का नाम बताया जा रहा है। ये दोनों एक प्रोटीन के नेम हैं। तो इसका फ्लैजिला जो है फ्लैजिलिन से बना हुआ है और इसका फ्लैजिला ट्यूबुलिन से बना हुआ है। एग्जाम्पल्स दी जा रही है prokaryotic cell की, क्या एग्जाम्पल्स हैं? Bacterial cell, cell wall of the blue green algae. Prokaryotic cell में बताया जा रहा है कि प्लांट एंड animal cell आ रहे हैं, eukaryotic cell में सॉरी। तो आपको ये एग्जाम्पल्स। अच्छा, मैं आपको इसको पेपर में अटेम्प्ट करने का बताती हूँ। वैसे अगर आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में जो होते हैं वो छः डिफरेंसेस जो हैं वो काफ़ी, यहाँ पे तो काफ़ी सारी मेंशन है। आप मैंने इसलिए काफ़ी सारे इसमें से इस बुक से ले लिए, नोटिस कर लिए, ताकि आप अपने लिहाज से कोई अच्छे कर लें। तो अगर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के अकॉर्डिंग आप कोई भी बायो का डिफरेंस कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में सिक्स डिफरेंसेस विद डायग्राम आप कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन सिक्स डिफरेंसेस जो होते हैं वो इनफ होते हैं। आप पूरे भी करना चाहते हैं कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर आप टाइम सेव करना चाहते हैं, आपके पास अगर आजकल वो क्या कहते हैं ई शीट्स का वो ज़्यादा है कि अक्सर बोर्ड्स में ई शीट्स होती हैं, तो मेरे ख्याल में जो है वो छः डिफरेंसेस इसमें छोटे जो हैं वो आपके लिए इनफ होंगे। अब हम जिस डिफरेंस को काउंट करने जा रहे हैं बेसिकली वो या डिस्कस करने जा रहे हैं वो animal cell और प्लांट सेल के बारे में है। इसमें बेसिकली चीज़ें लिखी हुई जो चीज़ें animal cell में या प्लांट सेल में मौजूद हैं या नहीं हैं। हमने कल अपनी कल वाली video में ये बात डिस्कस की थी। हमने कहा था कि animal cell के पास जो वो सेल वॉल नहीं होती, क्योंकि animal cell जो है वो मूव कर सकता है, उसकी लोकोमोशन की वजह से उसके पास सेल वॉल नहीं है। लेकिन प्लांट सेल के पास, प्रोकैरियोट्स के पास, फंजाई के पास जो थी वो सेल वॉल थी। प्लास्टिड्स के बारे में हमने पहले अपनी video में पढ़ा था कि plastids are found in plants and algae. इसके नीचे से मैंने दो एरो निकाले थे, आप उस video में देख सकते हैं कि प्लांट्स और एल्जी में पाए जाते हैं, वो animal cell में नहीं होते हैं। फिर ग्लाइकोसोम्स के बारे में हमने पढ़ा है कि ये भी animal cell में नहीं है जबकि प्लांट सेल में है। सेंट्रियोल्स जो हैं वो animal cell में होते हैं जबकि प्लांट सेल में मौजूद नहीं है। माइटोटिक एपरेटस जो है वो इसमें कैसे है, स्पिंडल्स और एस्टर्स की फॉर्म में है, जबकि यहाँ पे सिर्फ स्पिंडल फाइबर्स मौजूद हैं। साइटोकाइनेसिस, साइटोकाइनेसिस के बारे में मैंने अपनी एक video में गोल्जी अपरेटस वाली जो video है वहाँ पे मैंने इसके मीनिंग को डिस्कस किया था कि division of cytoplasm in plants. Plants में जो डिवीजन हो रही होती है साइटोप्लाज्म की, उसको बेसिकली हम क्या कह रहे होते हैं, उसको हम साइटोकाइनेसिस कहते हैं। तो ऑब्वियसली साइटोकाइनेसिस यहाँ पे इनवर्ड हो रही है और वहाँ पे आउटवर्ड हो रही है। लाइजोसोम्स के बारे में हमने पढ़ा था कि ये एनिमल सेल्स में होते हैं। एनिमल में हमने कहा था कि प्लांट सेल्स में लाइजोसोम की जगह क्या होते हैं? वैक्यूल्स होते हैं। तो ये बात आप याद रखिएगा कि प्लांट सेल में लाइजोसोम की जगह वैक्यूल्स होते हैं। लाइजोसोम सिर्फ animal cell में मौजूद हैं, प्लांट सेल में मौजूद नहीं है। फ्लैजिला, एनिमल्स मूव करते हैं, आपको अच्छे से पता है कि फ्लैजिला और सीलिया एंड फ्लैजिला जो होता है वो मूवमेंट के लिए आपको हेल्प करते हैं। तो आपको अच्छे से पता है कि एनिमल्स मूव करेंगे तो फ्लैजिला इसी में मौजूद होगा और प्लांट सेल इसमें नहीं होगा। फैगोसाइटोसिस, फैगोसाइटोसिस का मतलब ये होता है कि सेल ईटिंग प्रोसेस, ये भी हमने पढ़ा है कि फैगोसाइटोसिस का प्रोसेस जो था वो लाइजोसोम्स में हो रहा है। तो अगर लाइजोसोम्स एनिमल्स में मौजूद हैं तो जाहिर सी बात है फैगोसाइटोसिस भी उसी में होगी और प्लांट में नहीं होगी। न्यूक्लियस के टॉपिक में मैंने डिस्कस किया था कि animal cell में न्यूक्लियस सेंटर में होता है, जबकि प्लांट सेल में सेंटर से थोड़ा दूर होता है। पेरिफेरल का मतलब है कोने की तरफ होता है। तो इसकी वजह मैंने ये आपको बताई थी कि यहाँ पे वैक्यूल जो होता है वो बहुत बड़ा होता है, उसकी वजह से उसका साइज़ जो होता है वो थोड़ा कम हो जाता है और न्यूक्लियस थोड़ा सा साइड पे घसीटा जाता है, आप इसको ऐसे कह सकते हैं। वैक्यूल्स जो हैं, हमने वैक्यूल्स में कहा था कि स्मॉल एंड मेनी, यहाँ पे इसका साइज़ स्मॉल है जबकि इसका साइज़ लार्ज है। वैक्यूल्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा है लेकिन यहाँ पे एक ही है। स्टोरेज प्रोडक्ट्स, एनिमल क्या स्टोर करते हैं? देखिए एनिमल स्टोर करने का मकसद आपको यहाँ से थोड़ा सा समझने का, आप जो भी खाना खाते हैं बेसिकली वो आपकी बॉडी में जो एनर्जी होती है वो ग्लूकोज की फॉर्म में होती है। जो एनर्जी आपको अभी चाहिए नहीं तो वो आपका खाना जो है वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर हो जाता है। जब आपको एनर्जी चाहिए होती है तो वो ग्लाइकोजन टूटती है और ग्लूकोज बन जाती है। तो एनिमल अपना खाना जो होता है वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर करते हैं और प्लांट्स जो है वो बेसिकली स्टार्च की फॉर्म में डिस्कस करते हैं। स्टार्च का एक टॉपिक है चैप्टर नंबर टू में, हम उसको आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे, फिलहाल आप इतना याद रखें। सेलुलर शेप क्या है? animal cell की कोई फिक्स शेप नहीं होती है, जबकि प्लांट सेल की एक फिक्स शेप होती है। देखें बात से बात निकलती है इस टेबल में, आप खुद मेमोराइज़ कर सकते। अगर आपने सारे टॉपिक्स को अच्छे से रीड किया तो ये टेबल बनाना आपके लिए मुश्किल नहीं है। फिर भी मैंने आपको एक टॉपिक टेबल में इसको कन्वर्ट कर दिया ताकि आपको आसानी से चीज़ें याद रह सकें। आप इसको अच्छे से याद रख सकते हैं। देखिए लाइसोसोम आपने पढ़ा कि अगर लाइसोसोम एनिमल में हो रहे हैं, एनिमल में मौजूद हैं, तो उसी का हमने टॉपिक पे पढ़ा था कि फैगोसाइटोसिस हो रही है। तो अगर लाइसोसोम एनिमल में है तो फैगोसाइटोसिस भी एनिमल में होती है। फिर आप फ्लैजिला को ऐसे याद रख सकते हैं कि फ्लैजिला देखें अगर एनिमल्स मूव कर रहे हैं और जिसकी वजह से सेल वॉल नहीं है उनके पास, तो फ्लैजिला भी उन्हीं के पास होगा। फिर हमने पढ़ा था कि लाइसोसोम्स की जगह प्लांट्स में वैक्यूल्स होते हैं, तो वो लार्ज एंड सेंट्रल है। एनिमल अपना खाना जो है, आप अपनी मिसाल ले लें, आप अपने जिस्म में जो आप खाना खाते हैं, जो भी खाते हैं, तो वो ग्लूकोज की फॉर्म में कन्वर्ट होता है। जब आपको खाना चाहिए नहीं होता तो वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में होता है, और जब आपको एनर्जी चाहिए बेसिकली तो वो ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाती है। फिर बस यही एक कॉमन डिफरेंस है। प्लास्टिड्स का भी आपने पढ़ा कि P for plastids and P for plants की प्लांट्स में मौजूद है और एनिमल्स में मौजूद हैं। ये हमने अपना दूसरा टेबल इसको डिस्कस कर लिया है। हमारा अगला टेबल जो है वो बेसिकली इस बारे में है कि कौन सी पहले चैप्टर, बेसिकली फेडरल का ये पहला चैप्टर है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन में, और पंजाब की बुक में I think so ये पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे ये चैप्टर स्टार्ट होता है। मेरे ख्याल में पता नहीं कौन सा चैप्टर है, लेकिन पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे ये स्टार्ट हो रहा है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। उसका हम ये एक तीसरा एक इंपॉर्टेंट जो है बेसिकली टेबल डिस्कस करने जा रहे हैं कि कौन सी ऑर्गेनेली सिंगल मेम्ब्रेनियस है, कौन सी डबल मेम्ब्रेनियस है, कौन सी नॉन मेम्ब्रेनियस है।
देखिए डबल मेम्ब्रेन जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया, इसकी भी हमने आउटर और इनर पढ़ी थी। यहाँ पे आप क्लोरोप्लास्ट बेसिकली एक ऑर्गेनेली तो नहीं है, ये प्लास्टिड के अंदर मौजूद है, लेकिन इसको भी आप याद रख लें यहाँ पे। क्लोरोप्लास्ट हमने पढ़ा था कि ये भी डबल मेम्ब्रेनियस है, ये एक ऑर्गेनेली नहीं है लेकिन एक डबल मेम्ब्रेनियस स्ट्रक्चर आपने इसको याद रखना है। Mitochondria, plastids, nucleus and chloroplast सब चीज़ें जो है मैंने टॉपिक में डिस्कस की हैं कि ये डबल मेम्ब्रेनियस स्ट्रक्चर है। सिंगल मेम्ब्रेनियस कौन सी है? Endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, lysosomes, glyoxysome, sorry peroxisomes and vacuoles, ये सब सिंगल मेम्ब्रेनियस स्ट्रक्चर्स हैं। नॉन मेम्ब्रेनियस के बारे में बताया जा रहा है कि राइबोसोम्स और सेंट्रियोल्स एंड माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं ये बेसिकली नॉन मेम्ब्रेनियस स्ट्रक्चर हैं। तो ये टेबल बेसिकली मैंने इसको एक बुक से टेबल फॉर्म में इसलिए लिया है कि ये एमसीक्यूज़ में आपसे पूछा जाता है, तो एमसीक्यूज़ में आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन से स्ट्रक्चर्स हैं सिंगल मेम्ब्रेनियस, डबल मेम्ब्रेनियस हैं। तो आ, मैं अपनी पहले भी वीडियोस में कई बार डिस्कस कर चुकी हूँ कि प्लीज़ जो आपके पास इस तरह की चीज़ें होती हैं, डेट्स होती हैं, साइंटिस्ट के नेम होते हैं या कोई भी ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो सिंगल डबल मेम्ब्रेनियस हैं, लेंथ हैं, डायामीटर हैं, तो आप इसको एक टेबल में कन्वर्ट करके अपने बुक के उस चैप्टर के स्टार्ट में स्टिकी नोट्स पर लिखा करें, ताकि जब आप रिवाइज़ करें तो आप आसानी से अपने एमसीक्यूज़ प्रिपेयर कर सकें। मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया, आप इनको नोट कर सकते हैं। फिर ये जो डिस्कवरीज लिखी हुई है कि राइबोसोम को किसने डिस्कवर किया, बेसिकली ये फेडरल की बुक में भी पूरी तरह से मौजूद नहीं है और पंजाब की बुक में नहीं है मेंशन। कुछ बुक्स में जैसे ये जो लाइसोसोम का लिखा हुआ है कि ये ड्यू ड्यू ने किया है, डी ड्यूव ने, ये 1949 में इसने इसको डिस्कवर किया, ये सिर्फ पंजाब की बुक में लिखा हुआ है। तो ये टेबल आप देख लें, बेसिकली ये एंट्री टेस्ट के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जो आपकी बुक में मेंशन है आप उसी को बेसिकली करें, लेकिन ये जो है ये एंट्री टेस्ट के स्टूडेंट्स के लिए है, तो अगर कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं तो आप इन्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। आपकी बुक में जो है आप उन्हीं को याद रखिएगा। तो बेसिकली ये टेबल उनके लिए है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस टेबल का अपनी बुक में। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो बेसिकली endoplasmic reticulum का, इस टेबल की कोई ज़रूरत तो नहीं थी आपके साथ शेयर करने की, क्योंकि ये एक आसान सा डिफरेंस है, लेकिन फिर भी अगर पेपर में आपको कहीं डिफरेंस पूछ लिया जाए तो उस, इसके लिए मैं आपके साथ इस टेबल को शेयर कर रही हूँ। हमने इस बेसिकली वहाँ पे भी मैंने आपको इसका डिफरेंस बताया था, लेकिन आप एक बार फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि इसमें लिखा है रफ endoplasmic reticulum में राइबोसोम्स हैं इसलिए वो रफ नज़र आ रही है, स्मूथ endoplasmic reticulum में राइबोसोम्स अटैच नहीं होते इसलिए वो स्मूथ नज़र आती है। फिर लिखा है राइबोसोम रफ endoplasmic reticulum जो है वो डायरेक्टली आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ अटैच है, लेकिन स्मूथ endoplasmic reticulum जो है वो डायरेक्टली आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ अटैच नहीं है। ये ज़्यादा स्टेबल स्ट्रक्चर है, ये इतना स्टेबल स्ट्रक्चर नहीं है। इसमें सिस्टर्नी जो है वेजिकल फॉर्म है, ये आप देख सकते हैं वेजिकल इस फॉर्म में होती है। मैंने endoplasmic reticulum में आपको वेजिकल्स या लाइसोसोम की डायग्राम में भी आपको शो किए होंगे, तो ये वेजिकल्स इस फॉर्म में होते हैं और इसमें जो है बेसिकली ये ट्यूब्स की फॉर्म होते हैं। ट्यूबुलर का मतलब है कि ट्यूब्स की फॉर्म में आपको मिलते हैं। ये कहाँ पे होते हैं बॉडी रफ endoplasmic reticulum आपको कहाँ पे नजर आते हैं? सेल्स, ऑर्गन्स और टिश्यूज़ जो प्रोटीन को बनाने में इन्वॉल्व होते हैं। बेसिकली इसका ये फंक्शन ये लिखा हुआ है कि मैंने आपको बताया था उसी video में आपको मैंने ये डिस्कस किया कि तो जहाँ पे भी वर्ड राइबोसोम लिखा होना प्रोटीन सिंथेसाइज होनी ही है, प्रोटीन बननी ही है, तो इसका मेजर फंक्शन जो होगा ऐसे सेल्स और टिश्यूज़ में मौजूद होगा जहाँ पे प्रोटीन बन रही होती है।
ये वहाँ पे होते हैं जहाँ पे हमने बेसिकली ग्लाइकोजन और लिपिड की मेटाबॉलिज्म हो रही होती है। एग्जाम्पल्स अगर हम इनकी डिस्कस करें तो लीवर में होगा, पेनक्रियाज में एंड गोबलेट सेल्स में। और यहाँ पे लिखा हुआ कि एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू जो होते हैं बेसिकली ये आपके किडनी में मौजूद होते हैं। ये टिश्यूज़ जो होते हैं आपके किडनी में होते हैं, तो ये यहाँ पे वहाँ पे मौजूद हैं और मसल सेल्स में। फिर बताया जा रहा है कि इनकी फंक्शंस क्या हैं। प्रोटीन सिंथेसिस ये हम पढ़ चुके हैं। प्रोटीन सिंथेसिस का दूसरा नाम क्या है? ट्रांसलेशन। प्रोटीन सिंथेसिस का दूसरा नाम ट्रांसलेशन है। सिंथेसिस के बाद या तो ये स्टोर होते हैं साइटोप्लाज्म में या चैनल्स के ज़रिए से बाहर निकल जाते हैं। चैनल्स किसे कहते हैं? बेसिकली पाथ्स को कहते हैं। रास्ते के ज़रिए से उनका जो पाथवे होगा, जाहिर सी बात है डक्ट होगी, उससे वो बाहर निकल जाएंगे। और इसके बारे में लिखा है स्मूथ endoplasmic reticulum के बारे में कि ये बहुत सारी टाइप्स की मेटाबॉलिज्म कर सकती है। डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब होता है removal of drugs, and transmission का मतलब है कि इम्पल्सिस को रिमूवल कहते हैं बेसिकली। और इम्पल्सिस किसे कहते हैं? बेसिकली मैसेजेस को कहते हैं जो आपके बेसिकली ब्रेन से ट्रांसमिट होते हैं। तो आप इस एक इंपॉर्टेंट टेबल का भी स्क्रीनशॉट अपनी बुक में या अपनी कॉपी में नोट कर सकते हैं। सिक्स डिफरेंसेस जो हैं वो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के अकॉर्डिंग, फेडरल बोर्ड के अकॉर्डिंग जो है वो इंपॉर्टेंट है। एक और टेबल मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ। बेसिकली ये जो चीज़ें हैं ये आपकी पंजाब की बुक में ये जो है ये एक समरी फॉर्म में लिखा हुआ है, बेसिकली वहाँ पे थ्योरेटिकल फॉर्म में लिखा हुआ है। तो इस बुक ने इसको बेसिकली टेबल में कन्वर्ट किया, तो आप भी इसको टेबल टेबुलर फॉर्म में अपने स्क्रीनशॉट में सेव कर लें। उसने लिखा कि मेन में ये क्रोमोसोम्स की बात की जा रही है। डिप्लॉइड का मतलब आपको पता होगा कि डबल को कहते हैं और हैप्लॉइड जो होता है वो सिंगल को कहते हैं, ठीक है। Diploid mean double, haploid mean single. बताया जा रहा है कि मेन में जो है 46 क्रोमोसोम्स और 46 का हाफ जो होता है 23 होता है। मतलब 23 आप हैप्लॉइड का मतलब याद रख लेना कि 23 पेयर्स हैं। पेयर का मतलब दो होता है, तो एक पेयर में दो आ रहे हैं, जैसे कि 23 मीन्स 46। चिंपैनीज जो हैं इनमें 48 हैं और इनका हाफ 24 होता है, यानी 24 पेयर्स मौजूद हैं। अनियन में 16 है और 8 पेयर्स हैं। गार्डन पी जो है वो उसमें 14 है लेकिन 7 पेयर्स मौजूद है। पेयर का मतलब है कि दो, यानी एक पेयर में दो क्रोमोसोम्स मौजूद हैं, तो वो 46 का हाफ इस तरह आ जाता है। फिर फ्रॉग का बताया जा रहा है कि 26 इसमें क्रोमोसोम्स है और 13 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स है। अगर आपसे एमसीक्यूज में वर्ड पूछा जाए कि how many pairs of chromosome are मौजूद मौजूद कह रही हूँ, sorry, how many pairs of chromosome are present in frog, अगर वर्ड पेयर लिखा है तो आप 13 पे टिक करेंगे, लेकिन अगर वर्ड पेयर नहीं लिखा तो आप सिंपल उसको 26 पे आंसर को ऑप्शन को टिक कर सकते हैं, ठीक है। फिर मैं कहूँ कि how many pairs of chromos pairs of chromosome are present in pigeon, तो आप 40 हैप्लॉइड कहेंगे, और अगर वर्ड पेयर नहीं मौजूद तो इसी तरह उसमें 80 कहेंगे। पिजन का जो है बेसिकली ये पंजाब के नए एडिशन में भी मेंशन नहीं है।
पोटैटो तक मेंशन है बेसिकली ड्रोसोफिला का लिखा हुआ है कि एट हैं और फोर इसी तरह आप इस स्क्रीनशॉट को सेव कर लें ताकि आपको बाद में रिवाइज़ करने में ईजिली हो। इसके साथ ही हम अपने video का इख्तिताम करते हैं। आपको कोई चीज़ समझ ना आए तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में इसको क्वेश्चन कर सकते हैं। फिर आपको ऐसा कोई टॉपिक जो समझ ना आए तो आप प्लीज़ उसको कमेंट सेक्शन में कहें, मैं उस पर भी इंशाल्लाह video बनाऊँगी। एंड then आप इन सारे टेबल्स को अपनी बुक में या कहीं पे भी इनको लिख सकते हैं, किसी स्टिकी नोट में इसको मेंशन कर दें ताकि आपको पढ़ने में, बाद में इस चैप्टर को रिवाइज़ करने में बेसिकली आपको ईजी हो जाता है और एम याद करने में भी ईजी हो जाता है। याद रखिए कि आपके एम सी क्यू स्ट्रॉन्ग हैं तो इसका मतलब है कि आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग होते हैं। एंड then इसके अलावा ये सारे टेबल्स जो छोटे टेबल्स फेडरल और पंजाब में थे आपके साथ मैंने शेयर कर लिए हैं। इंशाअल्लाह अगली video में आपके साथ मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।